अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, I am नूर और आज की क्लास में हम HSK level 2 के चैप्टर नंबर 3 के फर्स्ट पार्ट, जो कि हमारा फर्स्ट टेक्स्ट होगा, और साथ में इसकी फर्स्ट grammar जो कि हमारे पास द की grammar है, इसके डिफरेंट यूजेस, डिफरेंट रूल्स और इसके एग्जाम्पल के साथ इसको पढ़ेंगे। अब हम चलते हैं अपने टेक्स्ट के नाम के ऊपर जो कि है the red one on the left is mine. ज़ोबियन नग खोंगसदा शिर वादा, ज़ोबियन नग खोंगसदा शिर वादा, कि जो लेफ्ट साइड पे रेड वाला है वो मेरा है। अब हम इसमें न्यू वर्ड्स को देखते हैं। फर्स्ट वर्ड है ज़ोपियन। ज़ोपियन मीन्स लेफ्ट साइड और ये हमारे पास नाउन है। नेक्स्ट वर्ड है नग। नग हमारे पास है डेट वन और ये भी हमारे पास एक नाउन है। होंग्स, होंग्स हमारे पास रेड कलर है और ये हमारे पास एक एडजेक्टिव है। द, द हमारे पास पोजेशन है, ये मलकियत को शो करता है, ये हमारे पास एक पार्टिकल है। नेक्स्ट है हमारे पास शिर। शिर हमारे पास इज आर एम के मीनिंग में आता है और ये हमारे पास एक वर्ब है। वादा, वादा मीन्स माइन और ये हमारे पास एक प्रोनाउन है। अब हम चलते हैं अपने टेक्स्ट के ऊपर। हमारे टेक्स्ट की फर्स्ट लाइन है इज दिस योर वॉच, क्या ये वॉच आपकी है। इसको हम चाइनीज़ में कहेंगे च ख्वाई शो पियाओ शिर नीदामा, च ख्वाई शो पियाओ शिर नीदामा। अब हम इसमें देखते हैं हमारे पास जो न्यू वर्ड्स है वन बाय वन इनको देखेंगे। सबसे पहला वर्ड है हमारे पास च। च दिस के मीनिंग में आता है और ये हमारे पास एक नाउन है। ख्वाई, ख्वाई हमारे पास पीस के मीनिंग में आता है और ये हमारे पास मेयर वर्ड है। शो पियाओ, शो पियाओ रिस्ट वॉच और ये हमारे पास एक नाउन है। शिर, शिर इज आर एम के मीनिंग में आता है और ये हमारे पास एक वर्ब है। नेक्स्ट वर्ड है नीदा। नीदा मीन्स योर्स और ये हमारे पास एक प्रोनाउन है। लास्ट वर्ड है माँ। माँ हमारे पास एक क्वेश्चन पार्टिकल है, ये किसी भी सेंटेंस के एंड पे जाके उसको क्वेश्चन में चेंज कर देता है। अब इसके आंसर में देखते हैं हमारे पास क्या लाइन है। No it is not mine, it's my father's, कि ये मेरी वॉच नहीं है, ये मेरे फादर की है। इसको हम चाइनीज़ में कहेंगे पोशिर वादा शिर व पापादा, पोशिर वादा शिर व पापादा, कि ये मेरी वॉच नहीं है, मेरे फादर की वॉच है। अब इसमें हम न्यू वर्ड्स को वन बाय वन देखेंगे। सबसे पहला वर्ड है पूशिर। पूशिर मीन्स नॉट और ये हमारे पास एक वर्ब है। वादा, वादा मीन्स माइन और ये हमारे पास एक प्रोनाउन है। शिर, शिर इज आर एम के मीनिंग में है और ये हमारे पास एक वर्ब है। नेक्स्ट वर्ड है वो पापा। वो पापा मीन्स माय फादर और ये हमारे पास एक नाउन है। नेक्स्ट वर्ड है द। द हमारे पास एक पोजेशन को शो करता है।
नेक्स्ट हम देखेंगे हमारे पास जो लाइन है हाउ मच इज़ इट, इसकी कितनी प्राइस है। 多少钱买的，多少钱买的, कि आपने इसको कितनी प्राइस से ख़रीदा है। इसमें हमारे पास न्यू वर्ड्स हैं 多少, 多少 हाउ मच के मीनिंग में आता है, ये हमारे पास एक प्रोनाउन है। 钱, 钱 मनी के मीनिंग में आता है, ये हमारे पास नाउन है। 买的, 买的 मीन्स टू बाय, और ये हमारे पास एक वर्ब है। इसका आंसर में हमारे पास जो लाइन है मोर देन 3000 यूएन, यूएन हमारे पास चाइनीज़ करेंसी है। इसको हम चाइनीज़ में कहेंगे 三千多块, 三千多块 के मीन्स मोर देन 3000 यूएन। अब इसमें न्यू वर्ड्स में देखें तो हमारे पास फर्स्ट वर्ड है सन, सन हमारे पास 3 के मीनिंग में आता है और ये हमारे पास एक नंबर है। 钱, 钱 मीन्स थाउजेंड और ये भी हमारे पास एक नंबर है। नेक्स्ट हमारे पास जो मीनिंग है 多, 多块, 多块 हमारे पास मोर देन, मोर देन मीन्स ये हमारे पास एक प्रोनाउन है। स्टूडेंट यहाँ तक हमारा पहला टेक्स्ट वन बाय वन एक लाइन के साथ साथ हमने इसको कंप्लीट किया। अब हम आते हैं अपनी फर्स्ट grammar पे जो कि हमारे पास है द की grammar। द बेसिकली क्या है, द इट शोज पोजेशन, ये किसी भी चीज़ की मलकियत को शो करता है। यहाँ पे हमारे पास इसका यूज़ कैसे है, ये किसी भी प्रोनाउन, एडजेक्टिव और वर्ब के बाद यूज़ होके उस प्रोनाउन, एडजेक्टिव और वर्ब की पोजेशन बना देगा। नेक्स्ट रूल क्या है, डिक्लेरेटिव सेंटेंसेस फॉर एम्फोसिस, कि जिसमें आपने कोई चीज़ डिक्लेयर की हुई है, कोई चीज़ आपने बताई हुई है डिटेल में, उसके एम्फोसिस के लिए हम दा को एंड पे यूज़ करते हैं। नेक्स्ट इसका रूल हमारे पास यहाँ पे क्या है, use to form a nominal expression. Nominal expression क्या होता है, जो कि आपके प्रोनाउन से मिलके आपका सेंटेंस बनता है। मीन्स आपके सेंटेंस में जो प्रोनाउन इस्तेमाल होता है और आपका फोकस प्रोनाउन पे रहता है। अब इसका हम यूज़ देखेंगे कि आपका स्ट्रक्चर जो भी सेंटेंस का फर्स्ट पे आएगा और लास्ट पे आपका द आएगा। 这本书不是我的, वो अब ये देखिए हमारे पास एक प्रोनाउन है और ये द हमारे पास प्रोनाउन के पोजेशन बन के हमारे पास एक नॉमिनल स्ट्रक्चर बन गया है। This book is not mine. 这本书不是我的, कि ये जो बुक है ये मेरी बुक नहीं है। अब इसमें हमारे पास नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या है, 这个杯子是昨天买的। अब यहाँ पे माई हमारे पास एक वर्ब है और यहाँ पे हमारे पास वर्ब की पोजेशन है दा। This cup was yesterday's bought, कि ये कप कल खरीदा गया था। 这个杯子是昨天买的। अब हमारे पास इसकी लास्ट एग्जांपल जो दी हुई है उसको हम देखें तो उसमें भी हमारे पास वही स्ट्रक्चर है। सबसे पहले हमारे पास पूरा सेंटेंस आएगा, लास्ट में हमारे पास द आएगा। 这块手表是你买的。这块手表是 means this watch was you bought. 这块手表是你买的吗？ कि क्या ये वॉच आपने ख़रीदी है या ये वॉच आपकी ख़रीदी हुई है।
这块手表是你买的। स्टूडेंट, यहाँ तक हमारा टेक्स्ट, grammar और दा का रूल कंप्लीट हुआ है। आपके लिए एक छोटी सी एक्टिविटी है कि आप कमेंट सेक्शन में मुझे दा के रूल के मुताबिक आप इसके दो सेंटेंसेस कमेंट में लिखिएगा ताकि हम उसको मज़ीद बेहतर बना सकें। अगर आपकी कोई मिस्टेक है तो वो आने वाले स्टूडेंट के लिए बेहतर हो।